Kanpur में सपा कार्यालय में नगर संगठन बैठक का आयोजन किया गया। इस दौरान एक बार फिर इस संगठन की बैठक में दो विधायक गायब रहे। माना जा रहा है कि Kanpur सपा में अंदर खाने कुछ ठीक नहीं है। रिपोर्ट देखिए।
लोकसभा चुनाव के परिणामों में यूपी में सबसे ज्यादा सीटें लाने वाली पार्टी Samajwadi Party में अंतर्कलह की सुगबुगाहट दिखाई देने लगी है। बता दें कि एक तरफ सपा के नेता उपचुनाव में बीजेपी को हराने की बात कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ उनके कुछ विधायक अपनी ही पार्टी की बैठकों से किनारा करते हुए नजर आ रहे हैं। हम बात कर रहे हैं Kanpur में हुई सपा की मासिक बैठक की, जहां सपा के Kanpur जिलाध्यक्ष फजल महमूद ने मासिक बैठक का आयोजन किया और Kanpur में सभी सपा पदाधिकारियों से लेकर विधायक पार्षदों को आमंत्रित किया गया, लेकिन इस बैठक में दो विधायक और एक पार्षद नदारत रहे। दरअसल सीसामऊ विधानसभा की सीट खाली होने के बाद उपचुनाव की घोषणा हो चुकी है, जिसमें टिकट को लेकर Kanpur से लेकर Akhilesh Yadav तक पूर्व विधायक irfansolanki की पत्नी नसीम सोलंकी के नाम पर मोहर लग गई थी। लेकिन एक तरफ विधायक खुद निमंत्रण न मिलने की बात कह रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ जिलाध्यक्ष टिकट पर मोहर को लेकर Akhilesh Yadav का फैसला बता रहे हैं।
वो संगठन ने प्रस्ताव पास किया था, संगठन के पदाधिकारियों ने प्रस्ताव पास किया था। उनका जो भी कहना हमें नहीं बुलाया, वो संगठन की मीटिंग थी। आज मीटिंग थी, विशेष आमंत्रित सदस्य भी आमंत्रित किए गए थे, जिसमें सारे फ्रंटल के अध्यक्ष और सम्मानित विधायकों को बुलाया, लेकिन वो लोग नहीं आए, दोनों विधायक, और आरोप लगाते हमें बुलाते नहीं, और वो आरोप लगाते हैं कि उन्होंने जो घोषित किया उसको वो राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के आदेशानुसार किया। जो राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का आदेश होता वो Kanpur नगर की कमेटी, Kanpur नगर का संगठन, फजल महमूद हो और महामंत्री हमारे संजय सिंह बंटी सेंगर वही करते हैं।
मतलब साफ है कि राष्ट्रीय अध्यक्ष का फैसला अंतिम फैसला होगा, यानी कि विधायक प्रत्याशी नसीम सोलंकी ही रहेंगी। लेकिन सीसामऊ विधानसभा का किला बचाने के लिए दोनों विधायकों को लेकर जिला अध्यक्ष का क्या रुख है, वो भी सुन लीजिए।
विधायकों को अपने अपनी विधानसभा को मजबूत करना चाहिए। वो अभी हम लोग जीते हैं, लेकिन इस पर ध्यान देना चाहिए कि वहाँ माइनॉरिटी का वोट कम क्यों मिला, और उस पर ध्यान देना चाहिए कि हम लोग वहाँ मेजॉरिटी, इस पर ध्यान दें। सीसामऊ विधानसभा Samajwadi Party पूरे तौर से, उनको भी मैं दोनों विधायकों को भी चार चार वार्ड दूंगा कि ये चार चार वार्ड की जिम्मेदारी उनको देंगे, वो भी वो जीत के आए।
कौन कितने पानी में है ये तो समय ही बताएगा, लेकिन बैठक में विधायक जी की अनुपस्थिति का मतलब कहीं ना कहीं अंतर्कलह साफ नजर आ रहा है।
लगातार बीजेपी एक के बाद एक जो है बैठक कर रही है और बैठक के साथ साथ यहाँ के बड़े बड़े नेता, चाहे वो सुरेश खन्ना हो या फिर और कोई भी नेता या विधायक हो, वो इस सीट पर दाव खेल रही है और अपने प्रत्याशियों को आगे कर रही है। और यहाँ के अभी हालांकि बीजेपी ने अभी इस तरह पे प्रत्याशी जरूर नहीं फाइनल किया, लेकिन Samajwadi Party की तरफ से फाइनल हो चुका है, मोहर भी लग चुकी है। लेकिन ये बात अलग है कि अगर यहाँ पर Samajwadi Party के इरफान सोलंकी की विधायकी अगर नहीं जाती है, अगर स्टे लगती है तो यहाँ पर चुनाव नहीं होगा। अगर चुनाव होता है तो यहाँ पर यह जरूर है कि यहाँ पर इरफान सोलंकी की पत्नी ही चुनाव लड़ेंगी। अब सवाल यह भी एक खड़ा होता है कि यहाँ पर आखिर जो दो गुट बटे हुए हैं वह कैसे इस चुनाव को इस बार जीतती है। Kanpur से वीडियो जर्नलिस्ट अमित के साथ सुमित गुप्ता, jmd news.